तो गाइस यहाँ पर आज के इस वीडियो के अंदर हम जो बातचीत करने आ रहे हैं iOS थीम के बारे में, जिसको ना यहाँ पर लगभग आप किसी भी वीवो के डिवाइस के ऊपर अप्लाई कर पाएंगे। एंड यहाँ पर जो है साथ ही साथ और कुछ चीज़ों के बारे में बातचीत करेंगे कि जो उजिट वगैरह है iOS के, उसको भी कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं किसी भी smartphone के ऊपर, वो प्रोसेस भी इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। एंड यहाँ पर इसलिए ना वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी, तो इसलिए इस वीडियो को मैं तीन पार्ट में डिवाइड कर रहा हूँ, part one, part two, part three. And part one में मैं आपको बताऊँगा कि जो iOS का थीम है उसके अंदर कौन से कौन से स्पेशल चीज़ें देखने को मिल जाती हैं, कौन से कौन से कस्टमाइजेशन देखने को मिल जाते हैं। सेकंड जो चीज़ मैं आपको बताऊंगा पार्ट टू के अंदर कि ये जो उजिट वगैरह है iOS के रियल उजिट वगैरह, इसको आप किसी भी smartphone के ऊपर कैसे अप्लाई कर सकते हैं। एंड जो थर्ड वाला होगा पार्ट थ्री, उसके अंदर मैं आपको बताऊंगा ये जो उजिट का फाइल है एंड जो थीम का फाइल है आपको कैसे डाउनलोड कर सकते हैं आप किसी भी वीवो के फ़ोन के ऊपर एंड उसको कैसे अप्लाई भी कर सकते हैं। तो ऐसे जो है तीन पार्ट में मैं इसको वीडियो को डिवाइड कर रहा हूँ। एंड डिस्क्रिप्शन में मैं टाइम स्टेप दे दूंगा, जिससे आपको वीडियो देखने में समझने में थोड़ी सी आपको आसानी हो जाएगी। तो हो सके तो इसलिए बोल रहा हूँ वीडियो को आप लोग अंत तक देखते हैं ना। एंड वीडियो बनाने का जो स्पेशल क्रेडिट है भाई जाते हैं भाई यहाँ पर आर के भाई को, तो उनका थैंक्स मेरे को यहाँ पर हेल्प करने के लिए। तो चलो अभी मैं गाइस यहाँ पर वीडियो को सही तरीके से शुरू करता हूँ। तो अभी बात करते हैं गाइस यहाँ पर जो है पार्ट वन की, जहाँ पर हम लोग बात करेंगे कि इस iOS थीम के अंदर आपको कौन से कौन से कस्टमाइजेशन देखने को मिल जाते हैं या फिर कौन से कौन से स्पेशल चीज़ें देखने को मिल जाती है, ठीक है। एंड डाउनलोड का प्रोसेस मैं थर्ड पार्ट में बताऊंगा। सबसे पहली बात भाई, जो iOS थीम है भाई, आपको इसके अंदर जितने भी आइकॉन्स देखने को मिल जाते हैं एप्लीकेशन को यहाँ पर iOS के स्टॉक आइकॉन्स देखने को मिल जाते हैं, मतलब यहाँ पर रियल iOS वाली यहाँ पर आपको आइकॉन्स प्रोवाइड किए गए हैं इस थीम के अंदर, ठीक है। एंड उसके अलावा भाई यहाँ पर जो मेन चीज़ है भाई, यहाँ पर जो कंट्रोल सेंटर होगा या फिर नोटिफिकेशन पैनल जो आप बोल सकते हैं, वो गाइस आपको यहाँ पर जो है कुछ इस टाइप का देखने को मिल जाता है। बहुत ही ज़्यादा आपको यहाँ पर चेंज देखने को मिल जाता है। एंड एक चीज़ बता दूँ, वीवो के कुछ Funtouch OS eleven and eleven dot one and Funtouch OS ten point five वाले डिवाइस के ऊपर ऐसा कंट्रोल सेंटर शो नहीं होगा ये थीम अप्लाई करने के बाद। बट इस कंट्रोल सेंटर के अंदर भाई आपको तरह तरह टाइप का ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। जो कंट्रोल सेंटर है बहुत ही ज़्यादा कस्टमाइज आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। एंड नेक्स्ट चेंजेस की बात करते हैं जो आपको इस थीम के अंदर देखने को मिल जाते हैं, वो है गाइस इसका जो है सेटिंग के अंदर। सेटिंग के अंदर जितने भी ऑप्शंस है वो सभी गाइस यहाँ पर जो उसका लुक एंड डिज़ाइन वगैरह आपको यहाँ पर जो है iOS जैसे देखने को मिल जाते हैं। मतलब यहाँ पर जितने भी आइकॉन्स वगैरह प्रोवाइड किए गए सभी यहाँ पर जो है iOS के रियल्स आइकॉन है जो आपको सेटिंग के अंदर मिल जाएगा। नेक्स्ट एंड जो है इस थीम के अंदर जो लास्ट कस्टमाइजेशन है वो है गाइस यहाँ पर इसका लॉक स्क्रीन। तो इसका जो भाई लॉक स्क्रीन है, लॉक स्क्रीन के अंदर आपको ढेर सारे कस्टमाइजेशन के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि मैं आपके पास शो करता हूँ। पहली बात इसका जो लॉक स्क्रीन का वॉलपेपर होगा गाइस यहाँ पर वो लाइव आपको देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ गाइस आपको ना नीचे की ओर ऐसा एक फिंगरप्रिंट एनिमेशन भी देखने को मिल जाता है एंड लिटरली फेस अनलॉक के साथ ही वर्क करेगा, बट आपको फिंगरप्रिंट एनिमेशन यहाँ पर शो हो जाएगा इस थीम को अप्लाई करने के बाद। बाकी गाइस यहाँ पर ना आपको कोने में ऐसा एक देख सकते हैं, कोने में एक सेटिंग का आइकॉन देखने को मिल रहा है आपको इसी लॉक स्क्रीन के ऊपर। तो इसके ऊपर ना आप जैसे ही टैप करते हो तो यहाँ पर आपको और भी बहुत सारे कस्टमाइजेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा वॉलपेपर का ऑप्शन, ठीक है। आप यहाँ पर जो है टोटल चार वॉलपेपर इसके लॉक स्क्रीन के ऊपर अप्लाई कर सकते हैं इसी सेटिंग वाले ऑप्शन के ऊपर टैप करने के बाद, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। एंड यहाँ पर जो चार ही चार वॉलपेपर है, चारों के चारों ही गाइस यहाँ पर आपको लाइव देखने को मिल जाते हैं। जैसे इसको आप लॉक स्क्रीन में अप्लाई करेंगे तो आपको यहाँ पर पता चल जाएगा। नेक्स्ट गाइस यहाँ पर जो और भी कुछ चीज़ों की हम यहाँ पर बातचीत कर लेते हैं। लाइक अगर इस सेटिंग वाले ऑप्शन के ऊपर अगर हम टैप करते हैं तो यहाँ पर आपको जो यहाँ पर नीचे की ओर जो सभी छः सात ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं ना, इन ऑप्शन के ऊपर अगर आप ऐसे ही नॉर्मली टैप करते तो यहाँ पर आपको लॉक स्क्रीन के ऊपर अलग अलग टाइप के इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं इफेक्ट है, बबल्स इफेक्ट है एंड साथ साथ जो यहाँ पर स्क्रीन टूटने वाला जो इफेक्ट आता है भाई वो भी आपके पास देखने को मिल जाता है। मतलब यहाँ पर इसके लॉक स्क्रीन के अंदर आपको जो तरह तरह टाइप के कस्टमाइजेशन देखने को मिल जाता है। जो लॉक स्क्रीन है गाइस आपके यहाँ पर लाइव देखने को मिल जाता है। साथ साथ इसके लॉक स्क्रीन के ऊपर आपको एक फिंगरप्रिंट एनिमेशन भी देखने को मिल जाता है एंड इसका जो लॉक स्क्रीन है आप यहाँ पर फुल्ली कस्टमाइज कर सकते हैं। आपकी तरफ से आपके ऊपर इसका लॉक स्क्रीन कैसा रखना है, कौन सा वॉलपेपर सेट वगैरह करना है। तो इस iOS थीम के अंदर जो स्पेशल चीज़ आई थिंक आपको इसका लॉक स्क्रीन लगेगा, साथ ही साथ जो है रियल आइकन भी यहाँ पर प्रोवाइड किए गए। तो यहाँ पर हमने थीम के बारे में बातचीत कर लिया है लगभग। अभी बात करते हैं हमारे सेकंड पार्ट की कि इसके अंदर जो उजिट वगैरह मैंने अप्लाई किया है iOS के रियल उजिट वगैरह, ये मैंने यहाँ पर कैसे अप्लाई किया है, तो वो प्रोसेस अभी मैं बताता हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले ना आपके डिवाइस के ऊपर एक एप्लीकेशन की जरूरत होगी जिसका नाम है गाइस यहाँ पर के उजिट। यहाँ पर गाइस जो के उजिट वाला एप्लीकेशन है इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से इसको डाउनलोड कर लेना। एंड बाकी जो है इसको डाउनलोड करने के बाद ना इसको फर्स्ट टाइम जैसे आप इसको इंस्टॉल करेंगे आपके फ़ोन के ऊपर, इंस्टॉल करने के बाद जैसे इसको आप ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद गाइस आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आएगा एंड यहाँ पर जो है कुछ परमिशन वगैरह मांगेगा। एप्लीकेशन को ना सभी परमिशन वगैरह दे देना, क्योंकि भाई इसी एप्लीकेशन के जरिए जो आप यहाँ पर iOS के रियल यूजिट वगैरह आपके फ़ोन के ऊपर अप्लाई कर पाएंगे। तो अभी इस एप्लीकेशन को तो आपने इंस्टॉल कर दिया, परमिशन दे दिया, तो अभी वो उजिट वगैरह आपको इस एप्लीकेशन के अंदर डायरेक्ट नहीं मिलेगा। मैं उजिट का एक अलग सा फाइल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आपको उसको वहाँ से डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद गाइस उस उजिट वाले फाइल को जो है आपको चूज़ करना है, जैसे यहाँ पर मैंने चूज़ किया है। एंड जैसा मैंने बोला डाउनलोड का प्रोसेस मैं थर्ड पार्ट में बताऊंगा, तो उसके लिए थोड़ा सा वीडियो ध्यान से देखना। तो बेसिकली जो है उजिट का जो फाइल होगा आपको ऐसा जो है चूज़ कर लेना है। चूज़ करने के बाद उसको कट या फिर कॉपी कर लेना, ठीक है। कट या फिर कॉपी करने के बाद उसको जो है एक आपको दूसरे फोल्डर में जाके पेस्ट करना पड़ेगा जिसका नाम होगा ऐसे custom, K U S T O M, इस नाम से एक फोल्डर मिलेगा। तो उसके अंदर जाके जस्ट यहाँ पर सीधा आके पेस्ट कर देना एंड यहाँ पर कोई ऑप्शन आए तो ऐसे ओवरराइट के ऊपर क्लिक कर देना। तो ऐसे ही करके जो है गाइस आपको उजिट को जो है इसी फाइल के अंदर पेस्ट करना है। यहाँ पर आप जैसे कि देख सकते हैं, अब जैसे कि देख सकते हैं मैंने भी यहाँ पर iOS के सभी उजिट वगैरह यहाँ पर पेस्ट कर दिया है इस फाइल के अंदर। तो इससे क्या होगा कि आप जैसे जो है आपके फ़ोन के ऊपर ऐसे लॉन्ग प्रेस करेंगे, लॉन्ग प्रेस करने के बाद जैसे उजिट वाले सेक्शन के अंदर आएंगे तो वहाँ पर आपको जो है के उजिट के ऐसे बहुत सारे लोगो देखने को मिल जाएंगे। जो है यहाँ पर एक एक उजिट के एक एक टाइप का आपको साइज देखने को मिल जाएगा, मतलब two into two, four into two. तो ऐसे ऐसे करके ना सबसे पहली बात जो है आपके होम स्क्रीन के ऊपर आप जो सारे उजिट वगैरह ऐड कर लेना। एंड एक चीज़ बता दूँ, ये जो उजिट वगैरह ऐड करने का तरीका है, जो कस्टमाइजेशन होगा भाई, जो डिज़ाइन होगा वो आपके ऊपर है। मैं बस आपको तरीका बता रहा हूँ कि इसको कैसे काम कि ये कैसे यहाँ पर काम करते हैं, जस्ट तो तरीका फिर प्रोसेस मैं आपको जस्ट बता रहा हूँ, बाकी डिज़ाइन वगैरह आपके ऊपर है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है मैंने कुछ कुछ उजिट वगैरह यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया है मेरे फ़ोन के होम स्क्रीन के ऊपर, जैसे कि मैं यहाँ पर देख सकता हूँ ऐड वगैरह कर रहा हूँ इसी के उजिट की मदद से। तो यहाँ पर जो है कुछ उजिट वगैरह मैंने यहाँ पर ऐड कर लिया है। एंड यहाँ पर ये जितने भी उजिट वगैरह है भाई सभी यहाँ पर ब्लैंक है। तो अभी क्या करना पड़ेगा मेरे को, जो आपको जो यहाँ पर इसी ब्लैंक मतलब उजिट के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा, तो आपको यहाँ पर ऊपर की ऑप्शन मिल जाएगा एक एक्सपोर्टेड करके, तो आपको उस ऑप्शन के अंदर जाना है। तो यहाँ पर जाने के बाद आपको जो यहाँ पर iOS के सभी उजिट वगैरह देखने को मिल जाएंगे, जो आपने जैसा मैंने दिखा है फाइल के अंदर पेस्ट करने के बाद ही यहाँ पर के उजिट के अंदर शो करते हैं। तो यहाँ पर जितने भी उजिट वगैरह है सभी iOS के उजिट वगैरह है। तो यहाँ से कोई एक रैंडम उजिट आप यहाँ पर जो है चूज़ कर लेना, जिसको आपके यहाँ पर जो अप्लाई कर लेना है। लाइक यहाँ पर मैं सबसे पहले जो क्लॉक वाला चूज़ कर लेता हूँ ना, ओके के ऊपर टैप करता हूँ। देन एक और ओके का ऑप्शन आएगा, इसके ऊपर टैप करता हूँ। एंड एक और ऑप्शन आएगा, इसके ऊपर टैप करता हूँ। टैप करने के बाद यहाँ पर क्या है कि एक नीचे का ऑप्शन मिल जाता है लेयर का, तो जो उजिट का साइज है उसके साइज वाइज इसको जो है आप ऐसे प्लस माइनस करके ऐड कर सकते हैं, मतलब एक शेप में ला सकते हैं, ठीक है। मैंने जो क्लॉक वाला उजिट है उसको एक शेप में ला दिया एंड देन यहाँ पर शेप के ऊपर टैप करता हूँ, तो ये जो उजिट वगैरह है मेरे फोन के ऊपर अप्लाई हो चुका है, ठीक है। जैसे कि देख सकते हैं इसका जो लुक वगैरह आपको कुछ इस टाइप का देखने को मिल जाएगा। एंड ये जो गाइस यहाँ पर कोई इमेज नहीं है, यहाँ पर रियली काम भी करता है, ठीक है, क्लॉक मूव भी करेगा। एंड नेक्स्ट गाइस यहाँ पर फिर से एक और ब्लैंक उजिट के ऊपर क्लिक करता हूँ, ऐसे ही सेम प्रोसेस है, कोई एक और दूसरा उजिट वगैरह पर चूज़ करके इसको सेम तरीके से जो है किसी के उजिट की मदद से मेरे फ़ोन के ऊपर मैं अप्लाई वगैरह कर लेता हूँ। उसी लेयर वाले ऑप्शन में जाके इसका साइज़ वगैरह जब सेट कर लेता हूँ। सेट करने के बाद ऊपर की ओर जो सेव का ऑप्शन है उसके ऊपर टैप करके ये जो उजिट वगैरह है इसको मेरे फ़ोन के ऊपर मैं अप्लाई कर देता हूँ, ठीक है। तो ऐसे ऐसे ही करके गाइस जो है आपके फ़ोन के ऊपर आप जो है इसी iOS के उजिट वगैरह अप्लाई कर सकते हैं। एंड यहाँ पर आपको iOS के सभी उजिट ही यहाँ पर मैंने प्रोवाइड कर दिया लगभग। यहाँ पर जो है बैटरी का आइकन वगैरह, साथ ही साथ म्यूजिक का एप्लीकेशन, डेट, टाइम, कैलेंडर, जो है टाइमर वगैरह का भी है एंड बैटरी परसेंटेज का भी यहाँ पर आपको उजिट वगैरह देखने को मिल जाता है। एंड एक और चीज़ जैसा मैंने बोला जो कस्टमाइजेशन होगा, जो डिज़ाइन होगा उजिट को आपको कैसे रखना है भाई वो आपके ऊपर है। यहाँ पर तो जस्ट मैं वीडियो के लिए जैसे एक नॉर्मली एक शेप बना के बना रहा हूँ, अगर थोड़ा टाइम देता और भी अच्छे से कर पाता, बट आप यहाँ पर थोड़ा ट्राई करके देख लेना। जस्ट यहाँ पर मैं आपको तरीका बता दे रहा हूँ कि कैसे कैसे उजिट वगैरह को आपके ऊपर अप्लाई कर देना है। तो भाई इसी इसी तरीके से जो है गाइस आप जो है के उजिट की मदद से आपके फ़ोन के ऊपर उजिट वगैरह अप्लाई कर सकते हैं। एंड साथ साथ जो थीम के अंदर कितनी भी चीज़ें देखने को मिल जाती है तो मैंने आपको बता दिया। अभी बात करते हैं भाई यहाँ पर लास्ट प्रोसेस की तरफ, जो थीम का फाइल है एंड जो उजिट का फाइल है आप इसको कैसे डाउनलोड करेंगे एंड कैसे आपके फ़ोन के ऊपर अप्लाई करेंगे। उजिट को अप्लाई करने का प्रोसेस बता दिया, अभी बस मैं आपको थीम का बता देता हूँ। तो सबसे पहली बात जो थीम का लिंक है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, थीम एंड उजिट दोनों का ही। तो आपको जस्ट उस लिंक के ऊपर टैप करना है। करने के बाद भाई आपका वीवो ब्राउजर पे क्रोम ब्राउजर ओपन हो जाएगा एंड ओपन होने के बाद भाई आपके सामने कुछ इस टाइप का एक पेज आ जाएगा एंड यहाँ पर ऊपर क्यों लिखा होगा प्लीज़ वेट करके, तो आपको यहाँ पर थोड़ी देर के लिए वेट करना है। एंड यहाँ पर जो है वेट करते टाइम अगर कोई ऐड वगैरह आए तो उसको क्रॉस कर देना, कोई ऐड वगैरह के ऊपर क्लिक करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर प्लीज़ वेट जैसे कि देख सकते हैं अभी भी लिखा है एंड ये जो ऑप्शन है हट के ऑप्शन आ चुका है, scroll down and click the download link. तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसी पेज के अंदर थोड़ा सा नीचे की ओर आपको स्क्रॉल डाउन करना पड़ेगा। तो जैसे आप नीचे की ओर ऐसे स्क्रॉल डाउन करते हैं तो आपके ऊपर नीचे की ओर जाने के बाद एक ऑप्शन मिल जाएगा लिंक डाउनलोड करके, तो आपको ना उस ऑप्शन के ऊपर टैप करना है। तो उस ऑप्शन के ऊपर टैप करने के बाद आपके सामने एक और पेज ओपन हो जाएगा। सेम पिछले पेज की तरह यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा प्लीज़ वेट। तो आपको इस पेज के अंदर भी जो है थोड़ा सा रुकना पड़ेगा एंड यहाँ पर ये जो ऑप्शन ऑटोमेटिकली हटके ऑप्शन आ जाएगा scroll down and click the download link. तो आपको सेम प्रोसेस फॉलो करना है, आपको फिर से इसी पेज के अंदर नीचे की ओर जाना है एंड जो है फिर से वहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा लिंक डाउनलोड करके, आपको उसके ऊपर टैप कर देना है। एंड अगर आपको ये थीम डाउनलोड करने के टाइम या फिर उसी अप्लाई करने के टाइम कोई भी प्रॉब्लम आए तो लिंक Instagram का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर मेरे को डीएम वगैरह कर देना। तो जैसे ही आप लिंक डाउनलोड के ऊपर टैप करेंगे तो आपके सामने फिर से कुछ इस टाइप का एक पेज आ जाएगा एंड कोई ऐड वगैरह आए तो उसको क्रॉस कर देना। तो इस पेज के अंदर आने के बाद आपको जस्ट दस सेकंड का होल्ड करना है, यहाँ पर आपको एक टाइमर दिखेगा। तो जैसे ये टाइमर जो है जीरो पे आ जाता है तो आपको जो है ऐसे नीचे की ओर फिर से ऐसे स्वाइप करते रहना है इस पेज के अंदर। एंड नीचे की ओर जो है स्वाइप करने के टाइम आपको यहाँ पर ही एक ऑप्शन मिल जाएगा ऐसे ही करके गेट लिंक का, तो आपको उसके ऊपर टैप करना है। तो गेट लिंक के ऊपर आप जैसे ही टैप करेंगे तो आपके सामने फिर से सभी ब्राउज़र का ऑप्शन आ जाएगा। तो आप वहाँ से जो है क्रोम ब्राउज़र या फिर वीवो ब्राउज़र कोई एक ब्राउज़र को चूज़ कर लेना। चूज़ करने के बाद आपको यहाँ पर ऊपर की ओर देख रहे हैं कोने में एक डाउनलोड का एरो दिख रहा है, तो आपको उसके ऊपर टैप करना है एंड ये जो थीम का फाइल है आपके फ़ोन के ऊपर डाउनलोड हो जाएगा लाइक लाइक कुछ इस तरफ से, ठीक है। एंड डाउनलोड उस ऑप्शन के ऊपर टैप करने के बाद फिर से क्रोम ब्राउज़र के चूज़ कर लेना, क्रोम ब्राउज़र फिर वीवो ब्राउज़र। तो जैसे कि देख सकते हैं मेरे फ़ोन के ऊपर ये जो थीम का फाइल है डाउनलोड हो चुका है। एंड इसी तरीके से जो है गाइस आपको उजिट का फाइल भी डाउनलोड करना है। एंड उजिट फाइल को डाउनलोड करने के बाद कहाँ पे पेस्ट करना है मैंने को तो आपको वीडियो के अंदर बता दिया। अभी बस मैं आपको थीम का बारे में बताया तो कि थीम को आपको कहाँ पेस्ट करना है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, थीम वगैरह डाउनलोड होने के बाद आपको वीवो का फाइल मैनेजर ओपन करना पड़ेगा एंड उसके जो है सेटिंग में जाके यहाँ पर जो ऑप्शन मिलता है डिस्प्ले एंड हिडन फाइल्स का, तो उस ऑप्शन को जो है यहाँ से इनेबल कर लेना है अगर आपके फ़ोन के ऊपर वो ऑफ है। तो देन उसको इनेबल करने के बाद आपको डिवाइस स्टोरेज के अंदर जाना है एंड वहाँ पर सीधा जाना है डाउनलोड फोल्डर के अंदर, क्योंकि क्या होता है कि अगर आप क्रोम ब्राउजर या फिर वीवो ब्राउजर से कोई भी फाइल डाउनलोड करते हो तो डाउनलोड फोल्डर के अंदर ही सेव हो जाते हैं। तो यहाँ पर जैसे कि मैं डाउनलोड फोल्डर के अंदर आ चुका है, यहाँ पर मेरे को जो थीम का फाइल मिल चुका है। तो जस्ट ऐसा जो है मैं उस थीम के फाइल को चूज़ कर लेता हूँ, कट या फिर कॉपी कर लेता हूँ। करने के बाद मैं डिवाइस स्टोरेज के अंदर जाता हूँ, देन जाता हूँ डॉट डी डब्ल्यू डी फोल्डर के अंदर। ठीक, डॉट डी डब्ल्यू डी फोल्डर के अंदर आने के बाद वहाँ पर ना मेरे को और भी बहुत सारे फोल्डर देखने को मिल जाएंगे, सी टी यू ऐसे करके। तो मैं सारे फोल्डर एक एक करके ऐसे ओपन करते रहता हूँ। एंड यहाँ पर मेरे को आखिर में एक फोल्डर मिलेगा कैपिटल टी का, तो उस फोल्डर के अंदर जाके जो थीम का फाइल है उसको मैं ऐसे आराम से पेस्ट कर देता हूँ। पेस्ट वगैरह करने के बाद मैं जो है बैकग्राउंड से सारे एप्लीकेशन को हटा देता हूँ, मतलब रैम को एकदम चकाचक खाली कर देता हूँ। करने के बाद मैं जो है सीधा वीवो का आई थीम एप्लीकेशन ओपन करता हूँ एंड देन जाता हूँ लोकल वाले ऑप्शन के अंदर, देन जाता हूँ लोकल थीम वाले ऑप्शन के अंदर एंड वहाँ पर ही जो है मेरे को नीचे की ओर जो आई का थीम देखने को मिल जाएगा एंड इसको यहाँ पर मैं अप्लाई के ऊपर क्लिक करके अप्लाई वगैरह कर देता हूँ। तो भाई कुछ यहाँ पर जो है इसी तरीके से जो आप कोई भी थीम को जो है वीवो के फ़ोन के ऊपर अप्लाई कर सकते हैं, स्पेशली इस iOS theme को भी। एंड यहाँ पर उजिट का जैसा चक्कर है मैंने आपको बताया, उजिट का डिज़ाइन वगैरह आपको खुद ही करना पड़ेगा एंड उसका जो प्रोसेस है मैंने आपको दिखा दिया कि कैसे उजिट को अप्लाई करना है। जस्ट एंड यहाँ पर जो उजिट वाला फाइल होगा उसको भी भाई जो है इसी सेम प्रोसेस से आपको डाउनलोड करना है, जैसा थीम का फाइल आपको डाउनलोड करना है। एंड उजिट का फाइल आपको कैसे अप्लाई करना है बता दिया। उजिट के फाइल को जो है चूज़ करके उसी कस्टम वाले फाइल के अंदर जाके पेस्ट कर देना, तो उजिट का जो है आपका फ़ोन के ऊपर अप्लाई वगैरह हो जाएगा इसका उजिट, ठीक है। तो बाकी भाई और कुछ वीडियो के अंदर कहने का नहीं है, वीडियो पर ही खत्म करते हैं। थीम अप्लाई करने के टाइम अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम देखने को मिले तो मेरे को Instagram का डीएम कर देना एंड वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर सब्सक्राइब कर सकते हो। बाकी मिलता के साथ नेक्स्ट वीडियो में।